Hello students of class tenth math बच्चे, जैसे कि आपकी एक्सरसाइज 4.3 चल रही है quadratic इक्वेशन नाम के चैप्टर से, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, हम रूट्स निकाल रहे हैं इक्वेशंस के परफेक्ट स्क्वायर के मेथड से, ठीक है। मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में परफेक्ट स्क्वायर का मेथड समझाया था कि अप्लाई कैसे होता है। मैं आज फिर इस वीडियो में आपके लिए क्वेश्चन लेके आई हूँ, ज़रा ध्यान से समझना क्वेश्चंस को। जैसे मैंने ये क्वेश्चन तो सीधा मैं आपको बता रही हूँ, अगर मुझे नीड पड़ी तो मैं आपको निकाल के भी बता दूँगी, अगर मुझे लगा कि आपको समझ में नहीं आ रहा तो। देखो two x square plus one x minus four is equal to zero, ये मेरे पास क्वेश्चन है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, स्टेप वन में आपने ये कांस्टेंट जो है वो इक्वल टू के उधर वाली साइड ले जाना है। अगर यहाँ पे माइनस के फोर है तो उधर जाके वो प्लस के फोर बन जाएँगे। मैंने क्या बोला, अगर यहाँ पे माइनस के फोर है तो वो उधर जाके प्लस के फोर बन जाएँगे और देखो ये बन गए। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में मैंने आपको क्या बताया था, एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट आपने वन बनाना है। यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट वन नहीं है तो मैंने क्या करा, टू से डिवाइड कर दिया पूरी की पूरी इक्वेशन को। यहाँ से टू टू पर डिवाइड करा, यहाँ को करा, इसको करा, टू से डिवाइड करा, ये आपका बन गया two x square upon two, x square, sorry यहाँ पे बेटा एक्स है, एक्स अपॉन टू और फोर अपॉन टू। मैंने इधर पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड कर दिया और डिवाइड करने के बाद टू से टू कट हो गया, ये आपका बन गया x square plus x upon two है बेटा, ये टू टू का फोर बन गया आपका। अब मैंने आपको क्या बताया था, नेक्स्ट स्टेप एक्स वाला कॉफिशिएंट उठाओ। अब यहाँ पे एक्स अपॉन टू है, अब बोलोगे इसके आगे तो कॉफिशिएंट ही नहीं है, इसको बेटा हम one by two multiply x भी लिख सकते हैं। समझ में आई बात। अब आपने क्या करना है, मैंने आपको बोला था इसके कॉफिशिएंट को हाफ से मल्टीप्लाई कर देना है। कॉफिशिएंट को किससे मल्टीप्लाई कर देना है, हाफ से। हाफ से मल्टीप्लाई करने के बाद जो आएगा, जो आएगा वन बाई फोर, इसका स्क्वायर ऐड करना है दोनों तरफ, इधर वाली तरफ भी इधर वाली तरफ भी। तो मैंने क्या करा बेटे, तो मैंने यही करा x square plus x upon two plus यहाँ पे मैंने वन बाई फोर फोर का स्क्वायर ऐड करा और इधर वाली तरफ भी वन बाई फोर का स्क्वायर ऐड करा, ठीक है। और आगे देखो, आगे आपका नेक्स्ट स्टेप क्या है, आगे आपने ये जो x के कॉफिशिएंट वाली टर्म है इसको टू ए बी में कन्वर्ट करना है। ये आपका बन गया ए स्क्वायर, ये पीछे वाला आपका बन गया बी स्क्वायर, और इसको आपने टू ए बी में कन्वर्ट करना है, यानी कि इस तरीके से कन्वर्ट करना चाहिए, करना होगा मुझे ए भी नजर आए, टू भी नजर आए और बी भी नजर आए। अब देखो ए कौन सा है मेरा, ए एक्स स्क्वायर, स्क्वायर को छोड़ के ये मेरा ए हो गया और स्क्वायर को छोड़ के कितना बचा एक्स, तो ए मेरा कितना हो गया एक्स, यानी कि मुझे यहाँ पे एक्स नजर आना चाहिए। और बी कितना है, स्क्वायर को छोड़ के ये मेरा बी हो गया वन बाई फोर, यानी कि मुझे यहाँ पे वन बाई फोर चाहिए।
और आगे मुझे टू चाहिए। ये देखो बन तो रहा है, टू वन का टू, टू टू का फोर, ये वापस बन रहा है। देखो मेरे पास ए भी शो हो रहा है, बी भी शो हो रहा है और मेरा वापस ये भी बन रहा है। यानी कि आपने इस वाले को इस तरीके से सेट करना है कि इसको कोई फ़र्क भी ना पड़े और टू ए भी मुझे साफ साफ नज़र भी आ जाए। तो मैंने इसको सेट कर दिया, देखो two multiply x multiply one by four. तो ये आपका आइडेंटिटी बन जानी है A square plus two A B plus B square किस चीज़ की, ए प्लस बी के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी बन जानी है। तो A x B one by four whole square, तो ये मेरी बन गई आइडेंटिटी। अब देखो अब मैंने क्या करा, ये वन बाई फोर स्क्वायर इधर प्लस के है ना, तो मैं उधर वो माइनस के बना लाऊँगी यहाँ पे, ठीक है। अब मैंने माइनस के बनाए तो क्या हुआ, यहाँ पे स्क्वायर नहीं है बेटा, तो ये मैंने सॉरी प्लस करे ना, मैंने सॉरी यहाँ पे प्लस करे थे, दोनों तरफ one by four square plus करा था, तो यहाँ पे भी प्लस का था, तो इसलिए मैंने इसको सॉल्व करा खोल के थर्टी थ्री अपॉन सिक्सटीन हो गया। पहले देखो मैंने क्या करा, मैं आपको दोबारा समझाती हूँ। पहले मैंने कॉन्स्टेंट टर्म को अलग करा, एक्स स्क्वायर के कॉफिशिएंट को टू से डिवाइड करा, एक्स का कॉफिशिएंट उठाया वन बाई टू है, उसको हाफ से मल्टीप्लाई करा, उसका स्क्वायर लिया, दोनों तरफ ऐड कर दिया, इधर वाली तरफ भी इधर वाली तरफ भी। इस वाले को तो आप सॉल्व कर ही लोगे, इसको खोल के एलसीएम लेके आपने सॉल्व कर दिया। फिर आपने एक्स के कॉफिशिएंट वाले टर्म को इस तरीके से सेट कर दिया कि मुझे टू ए बी अलग अलग नजर आए, तो ये आपका बन गया x plus one by four whole square और इधर बन गया आपका थर्टी थ्री अपॉन सिक्सटीन, ठीक है। अब देखो मैंने x plus one by four square is equal to thirty three upon sixteen था आपका, है ना। तो मैंने क्या करा, अब मैंने करा क्या, मैंने ये जो स्क्वायर है ये इधर जाके स्क्वायर रूट बन जाना है, क्या बन जाना है, स्क्वायर रूट, जैसे ये बन गया। और मैंने आपको समझाया था एक प्लस में आएगा एक माइनस में आएगा, तो x plus one by four, अब ऊपर वाले का रूट, अब आपने ये चीज़ पढ़ी है कि हम ऊपर वाले का रूट अलग कर सकते हैं और नीचे वाले का रूट अलग कर सकते हैं, तो रूट थर्टी थ्री ऊपर तो वैसे ही रह गया और नीचे वाले के रूट सिक्सटीन का क्या बन गया आपका फोर बन गया। तो x plus one by four is equal to minus root thirty three upon four आ गया, एक x plus one by four आपका root thirty three upon four plus वाले आ गया, एक माइनस वाले आ गया एक प्लस वाले आ गया। और ये जो x की वैल्यू मुझे निकालनी है तो यहाँ पे प्लस के वन अपॉन फोर है, यहाँ पे माइनस के वन अपॉन फोर बन जाएँगे, और यहाँ पे प्लस के वन अपॉन फोर है, उधर जाके माइनस के वन अपॉन फोर बन जाएँगे। तो यहाँ से मुझे x की वैल्यू क्या मिल जानी है, minus root thirty three minus one upon four और root thirty three minus one upon four, तो मुझे ये मिल जानी है x की वैल्यू। तो इस तरीके से मुझे परफेक्ट स्क्वायर का मेथड अपनाना है। अब जैसे ये एक सम है four x square plus four root three, अब यहाँ पे रूट आ गया, बच्चे घबरा जाएँगे कि हम क्या करें रूट का। अब मैं आपको समझाती हूँ। पहले तो आप फोर एक्स स्क्वायर को चाहे तो आप इसको टू से डिवाइड कर दो, लेकिन टू को डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं है, पता है क्यों है, मतलब फोर से जा तो आप सारी इक्वेशन को डिवाइड कर दो, लेकिन मैं करूँगी नहीं, लेकिन मैं आपको समझाती हूँ मैं क्यों नहीं करूँगी, क्योंकि फोर ऑलरेडी यहाँ पे परफेक्ट स्क्वायर है। हम डिवाइड तब करते हैं एक्स स्क्वायर की कॉफिशिएंट को, मतलब हमने टू को डिवाइड करा था।
अगर टू आ गया था एक्स स्क्वायर के आगे हमने टू को डिवाइड करा था। क्यों करा था? क्योंकि ये टू एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है किसी नंबर का। अगर यहाँ पे ऑलरेडी परफेक्ट स्क्वायर आ रहा है तो हम उसको सीधा लिख सकते हैं भाई। टू एक्स स्क्वायर ऐसे लिख सकती हूँ। अगर यहाँ पे नाइन एक्स स्क्वायर आता तो मैं उसको थ्री एक्स स्क्वायर लिख सकती थी। यानी कि जिस नंबर को मैं लिख सकती हूँ उसको लिखने में ही बेटर है। अब देखो ये थ्री है, ये थ्री किसी का परफेक्ट स्क्वायर नहीं होता। तो आपको ये मैंने समझाया था कि ये एक कंप्लीट पावर है, इसको हम हाफ हाफ में ब्रेक कर सकते हैं। थ्री एक कंप्लीट पावर है। मैंने जब आपको चैप्टर टू करवाया था पॉलिनोमियल तो मैंने आपको रूट के रूल्स समझाए थे सारे के सारे। तब मैंने आपको बताया था आप फुल पावर को हाफ हाफ में लिख सकते हो। जब मैंने आपको ये क्वेश्चन करवाया था, याद है आपको? तो मैंने फिफ्टीन को हाफ हाफ पावर में ब्रेक करा था। तो ये वैसे ही मैं थ्री को हाफ हाफ पावर में ब्रेक करके रूट थ्री का स्क्वायर डाल दूंगी। तो अब ये जो फोर रूट एक्स है, मुझे इसको टू ए बी में कन्वर्ट करना है। तो ए कितना है मेरा four x, four n sorry two है ना, तो मैंने फोर को ब्रेक करा टू मल्टीप्लाई टू एक्स और बी कितना है रूट थ्री। ये देखो मेरे पास अलग बन गया, तो ये आपका बन गया a plus b whole square, two x plus root three whole square, है ना। तो अब ये दो बार लिख दिया मैंने क्योंकि इसकी पावर टू है और इक्वल टू जीरो है, तो इसको मैंने टू टाइम्स लिख दिया और यहाँ से मुझे एक्स की वैल्यू निकल गई। ठीक है, ये आपका सम आपके लिए प्रैक्टिस में है। तो इस तरीके से हमने पार्ट वन आपका परफेक्ट स्क्वायर बनाने वाला डन कर लिया। परफेक्ट स्क्वायर बना के हम रूट कैसे निकाल सकते हैं ये मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम आपका नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करेंगे। तो इस वीडियो में आपके लिए इतना ही बच्चे, थैंक यू.